दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे Hong Kong women's T twenty tournament के पहले मुकाबले के बारे में, जो खेला जाएगा BHS vs JJ के बीच में। मुकाबला मिशन रोड ग्राउंड हांगकांग में खेला जाएगा। और दोस्तों पिच के बारे में बात की जाए तो आपको पता है वुमेन्स के मैचेस के अंदर हमेशा दोस्तों जो ऑलराउंडर प्लेयर्स और जो गेंदबाज होते हैं उन्हीं का बोलबाला रहता है। और पिच देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे दो टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं, उनके अंदर फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो सिर्फ एक सौ चौदह का रहा है। यानी दोस्तों आप अपनी टीम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर प्लेयर्स और दोस्तों जो गेंदबाज हैं उनको ट्राई करके कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे जेजे के बारे में। तो दोस्तों आपको बता देता हूं, यहाँ पे ये जो बैटिंग ऑर्डर है ये मैंने अपने अकॉर्डिंग सेट किया है, इसमें कुछ भी आपको पॉसिबल चेंज नजर आ सकते हैं। बाकी चेंज को लेकर अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन मिली तो वो सबसे पहले मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में, और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो दोस्तों मैं आपको टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स बताऊंगा। इसके नीचे आप देखोगे दोस्तों तो अभी इनके जो फिफ्टी आवर्स के मैचेस हुए थे वो भी मैंने मेंशन किए हुए हैं। तो ये दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ी सी देखते रहना, क्योंकि इनके बारे में अगर दोस्तों मैं डीपली बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो अभी सीधा हम टी ट्वेंटी के बारे में बात करेंगे। मार्को हिल है दोस्तों, हमेशा ज़्यादातर ओपन या फिर वन डाउन बल्लेबाजी करती है। और रोल देखोगे तो दोस्तों दस मैचेस के अंदर तीन सौ अट्ठासी रन है, लगभग सत्तानवे का बैटिंग एवरेज है। और रिसेंट कमाल का है, चौवालीस गेंदों में छियासठ, फिर बत्तीस, ग्यारह और बयालीस। बैटिंग काफ़ी अच्छी रही है। बैटिंग के अलावा दोस्तों राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी भी करती है। चार ओवर छब्बीस रन एक विकेट और इसके बाद जीरो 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 विकेट। दोस्तों पिछले चार मैच में सिर्फ एक मिला है, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों करने वाली है। बिल्कुल एक बेस्ट पिक रहेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको बना सकते हैं। इनके बाद किन्नू गिल है, ज़्यादातर दोस्तों ओपन बल्लेबाजी करती है। ग्यारह मैचेस की ग्यारह इनिंग में चार सौ बीस रन इनके नाम है। रिसेंट में पैंतीस, सैंतालीस, अट्ठानवे, ग्यारह और सोलह करके आई है। बैटिंग के अलावा दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त विकेट टेकर गेंदबाज भी है। एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, तीन wicket, zero wicket. Total ग्यारह इनिंग में उन्नीस विकेट इनके नाम है टी ट्वेंटी में। तो बिल्कुल बेस्ट पिक है, इनको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इनके बाद टिनाज काबरिल है, ओपन या फिर वन डाउन बल्लेबाजी करती हैं। ओवरऑल दोस्तों सत्रह का एवरेज है। रिसेंट में उनतीस, चौदह, पाँच, बारह और लास्ट मैच में सिर्फ एक रन बनाया था। इनके बाद इकरा सहर है दोस्तों, ओपन या फिर वन डाउन तक बल्लेबाजी करती हैं। रिसेंट में देखोगे दोस्तों इक्कीस, दस, छब्बीस और दस किया है। बैटिंग के अलावा दोस्तों पार्ट टाइम मीडियम फास्ट गेंदबाज हैं। एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट। पिछले पाँच मैच में पाँच विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं। इनके बाद यहाँ से जस्मिन टिटमोस जो कि टीम की कैप्टनसी करने वाली है, ज़्यादातर नंबर चार या नंबर पाँच तक बल्लेबाजी करने आती हैं। और रोल देखोगे दस मैच में से सात मैच में इनकी बैटिंग आई है, वहाँ पर सत्ताईस का इनका बैटिंग एवरेज है। बैटिंग दोस्तों ज़्यादा नहीं मिलती है, लेकिन गेंदबाजी देखोगे दोस्तों ज़बरदस्त विकेट टेकर गेंदबाज है। पिछले चार मैच में दो विकेट, पाँच विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट। तो दोस्तों दस विकेट पिछले चार मैच के अंदर ये निकाल चुकी है। तो गेंदबाजी के तौर पर बिल्कुल एक अच्छी पिक रहेगी। हो सकता है बैटिंग में भी दोस्तों दस पंद्रह रन आपको बना के दे दे। इनके बाद दोस्तों यहाँ से लेमोन चिंगुंग है और इनका नाम दोस्तों यहाँ पे ह्यू यिंग चुंग नाम से भी आपको मिल सकता है। रिकॉर्ड दोस्तों कुछ खास नहीं है इनका, दस मैचेस की छः इनिंग में सिर्फ फिफ्टी नाइन रन है और दस का एवरेज है। इनके बाद दोस्तों यहाँ से पुल टू है, वन डाउन से लेकर थ्री डाउन तक बल्लेबाजी कर लेती हैं।
रिसेंट के अंदर देखोगे सत्रह, चौंतीस, तिरसठ, जीरो और सात बैटिंग में है। बैटिंग के अलावा दोस्तों ऑफ ब्रेक गेंदबाज हैं और जीरो जीरो दो जीरो दो पिछले पाँच मैच में चार विकेट निकाले हैं। ओवरऑल एक चौवालीस का बैटिंग एवरेज है और छः इनिंग में छः विकेट हैं। इनके बाद राजवीर कौर है, नंबर पाँच या नंबर छः पे ज़्यादातर बैटिंग आती है। एंड ग्यारह मैचेस की नौ इनिंग के अंदर दोस्तों सिर्फ सड़सठ रन है। रिसेंट में चौदह, एक मैच में दोस्तों इन्होंने सत्ताईस गेंदों में बयालीस नाबाद बनाए, बाकी जीरो तीन। और बैटिंग के अलावा गेंदबाजी में मीडियम फास्ट गेंदबाजी करती है। दस मैचेस की आठ इनिंग के अंदर दस विकेट इनके नाम है और पिछले चार में से तीन मैच में बॉलिंग मिली और तीन विकेट इन्होंने निकाले। कैटी गिबन्स है, लेट बैट आते हैं, बैटिंग करने आती है दोस्तों। बैटिंग के अलावा टीम कभी गेंदबाजी करवाती है कभी नहीं करवाती है। पिछले चार में से दो मैच में बॉलिंग की, वहां पर इन्होंने तीन विकेट निकाले, बैटिंग कोई खास नहीं रही। टैमी चू है, बहुत लेट बैटिंग करने आती है दोस्तों, कोई खास इनकी परफॉर्मेंस नहीं रही है। इनके बाद चांद साउहा या फिर चार्लोट चांद, दोनों नाम है दोस्तों इसी प्लेयर के। बैटिंग के अंदर सिर्फ पाँच का एवरेज है, गेंदबाजी के अंदर सात मैचेस की छः इनिंग में तीन विकेट है। कभी टीम गेंदबाजी करवाती है तो कभी नहीं करवाती है। इनके बाद रीडा हाल्डर हैं, राइट आर्म स्लो गेंदबाजी करती हैं, ग्यारह मैचेस की ग्यारह इनिंग में नौ विकेट हैं और रिसेंट के अंदर पिछले खेले गए चार मैच में दो विकेट निकाले हैं। बैटी चांद ऑफ स्पिन गेंदबाजी के साथ नजर आने वाली है और काफ़ी अच्छी विकेट टेकर गेंदबाज है। पिछले तीन मैचेस की दोस्तों खेल के आई है, वहाँ पर दो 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 छः विकेट इन्होंने टीम को निकाल के दिए हैं। तो गेंदबाजी के तौर पर बिल्कुल अच्छी पिक रहेगी। ओडीआई के अंदर भी दोस्तों इन्होंने पिछले तीन मैचेस के अंदर सात विकेट निकाले हुए हैं। इनके बाद आसले हग है, एक एवरेज परफॉर्मर गेंदबाज है, टीम बहुत कम इनका यूज करती है। बाकी दोस्तों अगर कोई चेंजेस वगैरह हुआ, इनके अलावा अगर कोई प्लेयर खेला तो उसकी अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात करेंगे BHS के बारे में। उससे पहले दोस्तों आपने देख लिया होगा भाई ने वीडियो बनाने में कितना हार्डवर्क किया है, तो प्लीज़ दोस्तों मोटिवेशन के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन भी जरूर दबा लें। तो दोस्तों यहाँ से भी बैटिंग ऑर्डर मैंने अपने अकॉर्डिंग ही सेट किया है। ईमा राय है दोस्तों, ज़्यादातर ओपन ही करती है। दस मैचेस की दस इनिंग में एक सौ इक्यासी रन है, बीस का बैटिंग एवरेज है, रिसेंट में तेईस आठ और दो करके आई है। और दोस्तों जो पचास ओवर का मैचेस था वो आप यहाँ पे नीचे चेक करके चल सकते हैं। <coughs> इनके बाद रुचिता वेंकसेन है दोस्तों, ज़्यादातर ओपन करती है, एक मैच में फोर डाउन भी आई थी। दस मैचेस की दस इनिंग में एक सौ सत्ताईस रन है, सोलह का बैटिंग एवरेज है, रिसेंट में एक तीन और सोलह किया है। और बैटिंग के अलावा दोस्तों तीन से चार ओवर गेंदबाजी भी करने वाली है। दस मैचेस की आठ इनिंग में नौ विकेट है और पिछले तीन मैच में कोई विकेट इनको नहीं मिला हुआ। इनके बाद मारियान बीबी आपको नजर आ जाएगी जो कि अंडर नाइनटीन टी ट्वेंटी मैचेस खेल के आई हैं, ओपन या फिर वन डाउन बैटिंग करती है। रिसेंट इतना खास नहीं रहा है, छः सात पंद्रह और सात बैटिंग में किया। गेंदबाजी में दो दो ओवर इनसे करवाए थे, वहां पर पिछले चार मैच में तीन विकेट उन्होंने गेंदबाजी में निकाले हुए हैं। इनके बाद यहां से जसविंदर कौर आपको नजर आएगी जो कि बैटिंग प्लस में दोस्तों और अगर नीड हो तो कभी कभार ऑफ स्पिन गेंदबाजी कर लेती हैं, हालांकि ज़्यादा गेंदबाजी इनसे नहीं करवाते। बारह एक जीरो उन्नीस और लास्ट मैच में चौवालीस गेंदों में उनतीस नाबाद बनाए। ओवरऑल नौ मैचेस में सिर्फ नवासी रन है, बारह का बैटिंग एवरेज है। इनके बाद यहाँ से जानिफर डायोसिस ओपन या फिर वन डाउन बल्लेबाजी करती हैं। दस मैचेस की आठ इनिंग में बैटिंग आई है, निन्यानवे रन है, उन्नीस का एवरेज है। रिसेंट में दोस्तों उनतीस, चौवालीस, जीरो और आठ ये करके आई है। इनके बाद दोस्तों यहाँ से नाम आता है सैजिन शहजाद का। ओपन से लेकर दोस्तों नंबर चार तक कहीं पर भी इनको टीम ले आती है। सात मैचेस के अंदर दोस्तों एक सौ बारह रन बनाए हैं, बाईस का एवरेज है। रिसेंट में एक मैच में इकसठ गेंदों में तिरपन नाबाद थे, उसके अलावा सात एक जीरो किया है। गेंदबाजी में दोस्तों एक मैच में बॉलिंग मिली थी सात में से, वहां पर इनको कोई विकेट नहीं मिला। इनके बाद यहाँ से जे अलबुरू है, बैटिंग देखोगे दोस्तों तो जीरो पचास चालीस पच्चीस बाईस काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करके आई है। नंबर चार या नंबर पाँच पे ज़्यादातर बैटिंग करती है। नौ में से सात इनिंग में दोस्तों एक सौ इकहत्तर रन अट्ठाईस का बैटिंग एवरेज है और बैटिंग के अलावा दोस्तों चार और कंप्लीट गेंदबाजी करेगी, मीडियम फास्ट गेंदबाज है और नौ इनिंग में सोलह विकेट निकाल चुकी है। तो दोस्तों बिल्कुल कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको बना सकते हैं, बिल्कुल एक पावर पिक आपके लिए रहने वाली है। इनके बाद यहाँ से सी वोंग है, open two down three down कहीं पर भी बैटिंग आ जाती है। ग्यारह में से छः मैच में इनकी बैटिंग आई है, एक सौ उन्नीस रन इन्होंने बैटिंग में बनाए हैं। रिसेंट में दो, चौंतीस और दस है। गेंदबाजी की बात की जाए zero wicket एक विकेट एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट, पिछले पांच मैच में तीन विकेट हैं और ओवरऑल ग्यारह मैचेस की ग्यारह इनिंग में सात विकेट हैं। कैरी का यी चान है दोस्तों, ज़्यादातर नंबर फोर डाउन तक बल्लेबाजी करती है। एक मैच में बयालीस में सत्तर, पैंतीस में इकतालीस, पिछले दो मैच में छः और आठ करके आई है। बैटिंग के अलावा दोस्तों काफ़ी अच्छी विकेट टेकर मीडियम फास्ट गेंदबाज हैं। रिसेंट में दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, टोटल दोस्तों आठ विकेट ये निकाल चुकी है पिछले चार मैच में। तो गेंदबाजी के तौर पर दोस्तों बिल्कुल एक अच्छी पिक रहेगी और बैटिंग में भी दोस्तों कभी भी ये पच्चीस, तीस, बीस रन बना सकती है क्योंकि अच्छी एबिलिटी है इनके पास। तो ग्रैंडली में कैप्टन वाइस कैप्टन आप जरूर बना सकते हैं। अनु अहमद है दोस्तों, two down three down four down कहीं पर भी बैटिंग आ जाती है। बैटिंग कुछ खास इनकी नहीं रही है। गेंदबाजी देखोगे पिछले चार मैच में जीरो एक एक जीरो दो विकेट पिछले चार मैच में मिले हैं। ओवरऑल दस इनिंग के अंदर दोस्तों बारह विकेट इनके नाम है। इनके बाद अमांडा चुआग है, बैटिंग दोस्तों बहुत लेट आती है, छः डाउन यानी नंबर नंबर सात आठ पे आती है। पिछले चार में से एक मैच में बैटिंग आई, तेईस में बाईस रन उस मैच में इन्होंने बनाए थे। गेंदबाजी में दोस्तों पार्ट टाइम यूज करते हैं, दस मैचेस की छः इनिंग में गेंदबाजी की है, वहां पर दोस्तों इन्होंने छः विकेट निकाले हुए हैं। इनके बाद यहाँ से डी सिंह यानचान है, मीडियम फास्ट गेंदबाजी करती हैं और गेंदबाजी के अंदर दोस्तों ज़्यादा टीम ने इनको मौके नहीं दिए और बैटिंग के अंदर भी दोस्तों दस में से आठ इनिंग में बैटिंग आई, वहाँ पर सिर्फ पाँच का इनका बैटिंग एवरेज है। इनके बाद माहिन हैदर मीडियम फास्ट गेंदबाजी करेगी, ग्यारह मैचेस की दस इनिंग में नौ विकेट हैं। पिछले चार मैच में दोस्तों इन्होंने एक मैच में चार विकेट निकाले थे, बाकी के तीन मैच में विकेट नहीं मिला। इनके बाद मेई वाई अलीसुन सीयू हैं जो कि दोस्तों फास्ट गेंदबाजी करती हैं और पिछले चार मैचेस के अंदर सिर्फ एक विकेट है। ओवरऑल नौ मैचेस की नौ इनिंग में सिर्फ तीन विकेट इनके नाम है।
बाकी दोस्तों कोई भी अगर अदर प्लेयर खेला तो पूरी अपडेट मिलेगी आपको टेलीग्राम में। और टेलीग्राम का लिंक दोस्तों वैसे तो मैंने वीडियो के नीचे भी मेंशन कर दिए हैं, अगर लिंक बाय the way work ना करें तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके हमें सर्च कर सकते हैं। आपको टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सीधा सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। अब बात करेंगे हमारी डेमो टीम के बारे में, और उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊंगा एक इंटरेस्टिंग बात। बात यह है दोस्तों कि प्ले स्पोर्ट एप्लीकेशन है वो आपको ऑनलाइन गेम खेल के काफ़ी अच्छी अर्निंग करने का मौका दे रही है। आप यहाँ पे दोस्तों सांप सीढ़ी, लूडो, चेस, शिप फाइट जैसे दोस्तों गेम खेल के इंटरटेनमेंट के साथ साथ काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों लोग यहाँ पे लगातार काफ़ी अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। लोग यहाँ पे ज़्यादातर दोस्तों इंटरटेनमेंट करने आते हैं, लेकिन अगर आपके पास थोड़ी सी भी दोस्तों स्किल है गेम्स की तो आप दोस्तों देखोगे लोग यहाँ पे ईजिली विन कर रहे हैं, तो आप भी कर सकते हैं। साइनअप नहीं किया है तो लिंक और रेफरल कोड दोस्तों आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में पिन किया हुआ मिल जाएगा। अगर आप रेफरल कोड के साथ जाते हैं तो आपको सौ रुपये का बोनस भी यहाँ पे मिल जाएगा और गिव ऑफर का भी दोस्तों आपको यहाँ पे मौका मिल जाता है। अब सीधा दोस्तों बात करेंगे टीम प्रीव्यू की, तो यहाँ से जे डेविस हैं, आर वेंकटेश हैं, पी टी ओ हैं, आर कोर हैं, एम हिल, के हिल, जे टिटमूस, जे अलुब्रो, यहाँ से के चान, बी चान और दोस्तों ए अहमद को मैं ट्राई कर रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन में दोस्तों अभी के लिए मैं के गिल और दोस्तों जे टिटमूस को अपनी टीम में ट्राई करूँगा। बाकी दोस्तों इस टीम में जो भी चैनल होंगे, जो भी कैप्टन वाइस कैप्टन होंगे वो रहेंगे टॉस के ऊपर डिपेंड, और टॉस के बाद फाइनल इन्फॉर्मेशन दोस्तों वो मिलेगी आपको टेलीग्राम के अंदर। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाएं टेलीग्राम के अंदर। Thank you friends, all the best.